जिला अध्यक्षो से उम्मी जताये कहा है कि पार्टी की नीतियों को जन्मानस तक पहुचाने का काम करेंगे। जिला अध्यक्षो की नई लिस्ट जारी करते हुए करनमारा बोले कि अब कॉंग्रेस की रीतियों को जन्जन तक पहुचाना है। तो 2024 से पहले ये महत्पपूर्ण इसलिए भी हो जाता है जहां एक तरफ संगठन को मजबूत बनाने की हर एक कवायद हर एक रणनीती कॉंग्रेस कर रही है। अगर पिछले विधान सभा चुनावों में हम चले जाएं तो कॉंग्रेस का प्रदर्शन अच्छा नहीं रहा। और साथिसाथ 2024 के लिए आगे की क्या रणनीती हो सकती है। क्या कुछ समीकरण सीटों की लिहाद से सही बैठेंगे। उसको देखते हुए तमाम जिलों के अध्यक्षों की जो एक लिस्ट है वो कॉंग्रेस ने जारी कर दी गई है। जिसमें कई लोगों को जिम्मेदारिया मिली है। ये वो नाम है इस लिस्ट में जो सामने आए हैं। कॉंग्रेस संगठन ने जिला अध्यक्षों की जो लिस्ट है जो नई लिस्ट है वो जारी कर दी है। और इस वक्त पंकज पवार जो चुके हैं फोन लाइन पर पंकज। दोजार चॉबिस की मदे नजर लगतार जो कवाइदे हैं वो कॉंग्रेस कर रहे हैं। और करण मारा साफ कहते की पारटी की नीती को जन मानस तक पहुचाने का काम किया जाएगा। लेकिन क्या इन तमाम लोगों में वो बात है इन तमाम चैरों में वो बात है जो तमाम कह सकते हैं वोटरों तक बहुत सके। देखिए अभी लिस्ट जारी हुए कुछ समय हुआ है और नाराजियां तो सामने आने चुरू हो गई है। पिजितम जिंग पहले ही कहा चुके है कि करन महरा जो लिस्ट बना रहे हैं या जिलाज जो बनाते हैं वो उनके खिलाफ है और या फिर अगर क्योंकि 2024 का अगर लोग सभा चनाव लड़ेंगे तो उनके लोगों से पूचा नहीं गया उन लोगों से पता नहीं किया गया त केंद्रिय स्वास्तमाइब